ये टीवी स्टार हो चुकी है कास्टिंग काउच का शिकार अक्ट्रिस पर फैंस ने लगाया था कंगना को धमकाने का आरो कौन है ये स्टार और क्या है पूरी खबर आईए बताते हैं आपको टीवी आक्ट्रस किश्वर मर्चंट ने अपने एक इंटर्व्यू में खुलासा किया है कि वो कास्टिंग काउच का सामना कर चुकी है किश्वर के मुताबिक वो एक बड़े स्टार और बड़े प्रडूसर के साथ काम करने वाली थी लेकिन इस वाक्य के बाद उन्हें फिल्म को छोड़ना पड़ा आज तक को दिये गए इंटर्व्यू में जब उनसे पूशा गया कि क्या कभी उन्होंने कास्टिंग काउच का सामना किया है तो उन्होंने बताया हाँ ये मेरे साथ एक बार हुआ है ये तब हुआ जब मैं एक मीटिंग के लिए गए थी मेरी माओ समय मेरे साथ थी मुझे कहा गया कि मुझे हीरो के साथ रात बितानी पड़ेगी मैंने पूरे अदब से उस ओफर को मना करा और हम वापस आ गय थे मैं ये नहीं कहूंगी कि ये बहुत होता है या ये नॉर्मल बात है इंडस्ट्री बदनाम है लेकिन हर इंडस्ट्री में ये चीज होती है किशवर ने कहा कि वो हीरो और प्रडियूसर का नाम नहीं बताएंगी लेकिन जान लीजिये कि वो बड़े नाम थे आगे किशवर ने कहा मेरा फोकस अपने काम पर था मैंने टीवी की तरफ जादा दिल्चस्पी रखी थी मुझे बहुत बढ़ियां और जादा काम मिलता चला गया आज मेरा करियर जैसा है मुझे उसे लेकर बहुत खुशी है आपको बता दे किशवर और सुयश उनका फर्स्ट बेबी एकस्पेक कर रही है तो बेबी के बाद काम पर वापसी कब करेंगी किशवर इस पर उन्हों ने कहा मैं वापसी में एक साल लूँगी मेरे पास घर पर अच्छी हेल्प है तो अगर रोल बहुत बढ़िया हुआ तो हो सकता है मैं जल्दी वापस आ जाओं देखते हैं क्या होता है आपको बता दे किशवर कंगना रनौत को मास्क ना पहनने की वज़ह से स्लैम कर चुकी है सोशल मीडिया पर उनकी स्टेटमेंट पर कंगना के फैंस ने उने किया था ट्रोल फैंस ने उठाए थे उनके करियर पर सवाल उन ट्रोलों को किशवर ने दिया था करारा जवाब